মর্নিং বন্ধুরা, কেমন আছো তোমরা সবাই?
Hey guys welcome back to my channel Tumpa's kitchen and vlog.
আশা করি ভালো আছো। আর এই দেখো আমার হাতে কি?
तो चलो क्या बनाएँगे देख लो।
আমরা। তো কে কে আমরা খেতে ভালোবাসো কমেন্ট করে অবশ্যই জানাবে।
क्या है ये? आमरा। हम लोग आमरा बोलते हैं, आप लोग क्या बोलते हैं हिंदी में?
দেখো, দেখে জিভে জল আসছে নিশ্চয়ই।
प्लीज़ कमेंट करके बताना। और चलो दिखाती हैं क्या बनाएँगे आमरा से।
আমার তো খুব খেতেই ভালো লাগে, আর আমি তো খেয়ে নেব। কি বানিয়ে খাব?
बहुत ही टेस्टी लगता है, खट्टा मीठा और मज़ा आ जाता है।
চলো দেখে নাও রেসিপিটা
चलो छिलका उतार के इसका सील बट्टे से उसको थेत लेंगे, पीस लेंगे, थेत लेंगे, क्या बोलते हैं आप लोग प्लीज़ कमेंट करके बताना। तो देखो फाइनली हो गया। काला नमक और मिर्च एक साथ मोन लिया है। अभी इसको देखा कितना सुंदर पेस्ट हो गया, बहुत ही टेस्टी लगता है। बोलते बोलते मेरा मुंह से पानी आ रहा है गाइस, आप लोगों को देखकर पानी आ रहा है, मुझे तो क्या बताएं। तो कैसा लगा आमड़ा का चाट ज़रूर कमेंट करके बताना और घर में बना के भी खाना, ठीक है गाइस। देखिए बहुत ही टेस्टी लगता है और मुंह में देने से ना खट्टा खट्टा मीठा मीठा और
খেয়ে নি, খুব টেস্টি। জিভে জল আসছে নিশ্চয়ই, আমারও আসছে, আমি আর পারছি না।
तीखा तीखा, बहुत ही टेस्टी है।
চলো,
चलो खा लेती हूँ।
খুব টেস্টি, দারুণ, তোমরাও বানিয়ে খাও।
उफ, बहुत ही खट्टा मीठा और तीखा है गाइस। हम्म, मैं तो उंगली चाट चाट के खा रही हूँ, आप लोगों को भी दूंगी। आएंगे मेरे घर तो मैं ज़रूर आप लोगों को ये आमड़ा चाट बना के खिलाऊंगी। तो अभी फ़िलहाल आप लोग फॉलो कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ऐसा खट्टा मीठा आमड़ा चाट घर पे ही बना लीजिए। दुकान पे तो खाते ही हैं हम लोग, स्कूल के बाहर बचपन में बहुत खाते थे। पैसा एक रुपया लेके जाते थे घर से टिफ़िन खाने के लिए और ये वाला चाट खाते थे। तो अभी मैं आज बाज़ार गई थी तो मुझे मिला, बचपन का दिन याद आ गया गाइस। तो ला के घर में मैं खुद ही बना लिया। उफ, तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और अपने बचपन को याद कर लीजिए। Bye bye.